प्रश्न 25, त्रिभुज एबीसी में बी तथा सी के अंतः समद्विभाजक पी पर तथा बाह्य समद्विभाजक क्यू पर मिलते हैं। साबित करें कि कोण बीपीसी प्लस कोण बीक्यूसी बराबर 180 डिग्री। तो पहले यहाँ पे एक त्रिभुज एबीसी बना लेते हैं। यहाँ पे लिखेंगे ए बी सी। तो कह रहा है त्रिभुज एबीसी में बी तथा सी के अंतः समद्विभाजक, देखिए बी तथा सी के अंतः समद्विभाजक, तो बी तथा सी के अंतः समद्विभाजक पी पर तथा बाह्य समद्विभाजक क्यू पर मिलते हैं। तो देखिए बीपी जो हो गया, ये बीपी जो है इस कोण का समद्विभाजक है और बीक्यू जो हो गया देखिए इस कोण का समद्विभाजक है। उसी तरह इधर भी ये कोण और ये कोण बराबर होगा, उसी तरह ये और ये कोण दोनों बराबर होगा। तो लिखेंगे हम यहाँ पे दिया है, क्या क्या दिया है उसको लिख लेते हैं। कोण A B P, A B P बराबर कोण P B C, P B C comma, तो देखिए कोण ए बी पी बराबर कोण पी बी सी, ये दिया हुआ है, कोण ए बी पी बराबर कोण पी बी सी। तो ए बी पी यानी ये जो कोण है इस कोण को क्या कहेंगे, देखिए ये जो कोण है इस कोण को क्या कहेंगे, कोण ए बी पी, और ये कोण को कहेंगे कोण पी बी सी। देखिए पी बी सी इस कोण को कहेंगे। तो ये दोनों कोण बराबर है क्योंकि पी बी क्या है, समद्विभाजक है, अंतः समद्विभाजक है बी का। इसका मतलब बी पी जो हो गया समद्विभाजक हो गया किसका, बराबर लिखेंगे एक बटा दो कोण।
ए बी सी यानी कोण ए बी सी का समद्विभाजक है बी पी। देखिए कोण ए बी सी, तो कोण ए बी सी, तो बी पी क्या है, कोण ए बी सी का समद्विभाजक है। देखिए कोण ए बी सी यानी ये जो पूरा कोण यहाँ पे बन रहा है, कोण ए बी सी इसको कहेंगे यहाँ से यहाँ तक, तो इस कोण का समद्विभाजक है बी पी। तो कोण ए बी पी बराबर कोण पी बी सी, तो कोण ए बी पी और कोण पी बी सी बराबर होगा, तो दोनों कोण ए बी सी का आधा होगा। ठीक है, कोण ए बी पी, देखिए कोण ए बी पी ये हो गया और कोण पी बी सी ये हो गया, ये दोनों बराबर है और कोण ए बी सी का आधा होगा, क्योंकि बी पी क्या है, समद्विभाजक है कोण ए बी सी का। तो इस तरह लिख लेंगे, कॉमा देंगे यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे कोई नाम दे देते हैं, मान लीजिए यहाँ पे हम दे दिए एन, यहाँ पे एन दे दिए और यहाँ पे दे दिए एम। ठीक है, अब कह रहा है कि बी क्यू जो है, बी क्यू किस कोण का समद्विभाजक है, तो देखिए यहाँ पे जो कोण बन रहा है इसका समद्विभाजक है बी क्यू, तो इधर का कोण और इधर का कोण दोनों बराबर हो जाएगा। तो बी क्यू जो है कोण एन क्यू बी एन का समद्विभाजक है। देखिए ये कोण एन बी सी भी कह सकते हैं या सी बी एन, तो लिखेंगे यहाँ पे कोण Q B N, Q B N बराबर कोण क्यू बी सी बराबर एक बटा दो कोण सी बी एन। तो देखिए कोण क्यू बी एन बराबर होगा कोण क्यू बी सी का, जो कि बराबर होगा कोण सी बी एन का आधा का। तो क्यों होगा ऐसा, क्योंकि बी क्यू जो है कोण सी बी एन का समद्विभाजक है। देखिए बी क्यू क्या है, कोण सी बी एन यानी ये जो पूरा कोण है यहाँ पे उसका समद्विभाजक है कोण बी क्यू। तो इसका मतलब हुआ कि कोण Q B N, Q B N, देखिए क्यू बी एन यानी ये जो कोण है और कोण क्यू बी सी ये कोण दोनों क्या होगा, बराबर होगा, और दोनों कोण C B N, C B N का आधा होगा। इस तरह लिख लेंगे। तो ये दिया हुआ है, ठीक है, इसको हम पहला लिख लेते हैं क्योंकि आगे ये काम देगा। अब लिखेंगे यहाँ पे चूंकि कोण ए बी सी, कोण ए बी सी प्लस कोण सी बी एन बराबर 180 डिग्री होगा। क्यों होगा? क्योंकि रैखिक युग्म बन रहा है। तो कोण ए बी सी प्लस कोण सी बी एन बराबर 180 डिग्री। तो कोण ए बी सी और कोण सी बी एन क्या बना रहा है? एक सौ अस्सी, ये रैखिक युग्म बना रहा है, तो दोनों का योग कितना होगा? 180 डिग्री होगा। तो देखिए कोण ए बी सी, कोण ए बी सी यानी ये जो कोण है इसको कहेंगे कोण ए बी सी, और कोण सी बी एन इसको कहेंगे, तो दोनों कोण का योग 180 डिग्री होगा, क्योंकि एन क्या है? एक सीधी रेखा है। देखिए एन क्या है? सीधी रेखा है, तो एन सीधी रेखा है, तो सीधी रेखा पे 180 डिग्री का कोण बनता है। तो कोण ए बी सी और कोण सी बी एन को जोड़ेंगे तो कितना आएगा? 180 डिग्री। तो अब हम लिख सकते हैं अतः एक बटा दो कोण ए बी सी प्लस एक बटा दो कोण सी बी एन बराबर एक बटा दो गुना एक सौ अस्सी डिग्री। तो जब एक कोण ए बी सी और कोण सी बी एन का जोड़ कितना है? 180 डिग्री है, तो कोण ए बी सी का आधा और कोण सी बी एन का आधा का जोड़ कितना होगा? 180 डिग्री का आधा होगा। ठीक है, तो तीनों को एक बटा दो से गुना कर दिए हैं। अब कोण ए बी सी का आधा को हम लिख सकते हैं कोण पी बी सी, अतः कोण P B C, P B C plus कोण, अब देखिए कोण सी बी एन का आधा को हम लिख सकते हैं कोण क्यू बी सी बराबर एक बटा दो गुना एक सौ अस्सी डिग्री कितना हो जाएगा? नब्बे डिग्री। दो से एक सौ अस्सी काट देंगे तो कितना आएगा? नब्बे डिग्री आएगा। ठीक है, तो एक बटा दो गुना एक सौ अस्सी डिग्री, देखिए दो से इसको काट देंगे तो कितना आ जाएगा? नब्बे डिग्री आ जाएगा। यानी कोण ए बी सी का आधा और कोण सी बी एन का आधा कोण को जोड़ेंगे तो नब्बे डिग्री आएगा। तो कोण ए बी सी का आधा कोण को हम लिख सकते हैं कोण पी बी सी, और कोण सी बी एन का आधा जो कोण है उसको हम लिख सकते हैं कोण क्यू बी सी। तो यहाँ पे लिखेंगे पहला से, पहला से देखिए पहला में हम क्या लिखे थे? पहला में देखिए कोण पी बी सी क्या है? कोण ए बी सी का आधा है, और कोण सी बी एन क्या है? कोण क्यू, ये कोण क्यू बी सी क्या है? कोण सी बी एन का आधा है। यानी तो हाफ कोण सी बी एन के जगह पे लिख देंगे कोण क्यू बी सी, यानी कोण सी बी एन का आधा हो जाएगा कोण क्यू बी सी और कोण ए बी सी का आधा हो जाएगा कोण पी बी सी। तो इस तरह लिख लेंगे। तो लिखेंगे अब, तो देखिए कोण पी बी सी प्लस कोण क्यू बी सी को हम लिख सकते हैं, अतः कोण P B Q, P B Q बराबर नब्बे डिग्री, और इसको हम दूसरा लिख लेंगे। तो देखिए कोण पी बी सी और कोण क्यू बी सी को अगर जोड़ेंगे तो आ जाएगा कोण पी बी क्यू। तो इसको चित्र में समझ लेते हैं एक बार। तो देखिए कोण पी बी सी, कोण पी बी सी यानी ये जो कोण है कोण पी बी सी हो गया, और कोण Q B C, Q B C ये जो कोण है, तो दोनों कोण को जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा, कोण पी बी क्यू आ जाएगा। देखिए पी बी क्यू यानी यहाँ से यहाँ तक ये जो कोण, ये कोण हो जाएगा कितना, नब्बे डिग्री। तो कोण पी बी क्यू हो गया नब्बे डिग्री। इसी तरह से हम इधर ये पूरा कोण को जोड़ेंगे तो नब्बे डिग्री आएगा। जैसे हम इधर इस कोण को नब्बे डिग्री लाए हैं उसी प्रकार से अगर हम इस इधर करेंगे तो ये कोण कितना आएगा, नब्बे डिग्री। कोण पी सी क्यू भी नब्बे डिग्री आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे इसी प्रकार, इसी प्रकार कोण P C Q, P C Q बराबर नब्बे डिग्री, और इसको हम तीसरा लिख लेंगे। ठीक है, जैसे कोण पी बी क्यू बराबर नब्बे डिग्री लाए हैं तो उसी तरह से हम कोण पी सी क्यू बराबर नब्बे डिग्री ला सकते हैं। ठीक है, तो बस उतना नहीं करना है, लिख देना है इसी प्रकार कोण पी सी क्यू बराबर नब्बे डिग्री। तो कोण पी बी क्यू नब्बे, नब्बे डिग्री आ गया है, और कोण पी सी क्यू, देखिए ये जो कोण है यहाँ से यहाँ तक कोण पी सी क्यू ये नब्बे डिग्री आ गया है, तो दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आएगा, नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी डिग्री। अब पूछ रहा है कि ये जो कोण है कोण बी पी सी, देखिए इस कोण को क्या कहेंगे, कोण बी पी सी, और इस कोण को क्या कहेंगे, कोण बी क्यू सी। तो ये दोनों का जोड़ कह रहा है एक सौ अस्सी डिग्री, तो ये दोनों का जोड़ एक सौ अस्सी डिग्री लाना है। अब देखिए पी सी क्यू बी क्या है, एक चतुर्भुज हो गया, देखिए चार भुजा हो गया। पी सी क्यू बी, देखिए पी सी क्यू बी क्या है, चार भुजा का, चार भुजा है इसमें, यानी एक चतुर्भुज है। तो चतुर्भुज का चारों कोणों का योग होता है 360 डिग्री। तो दो कोण का योग 180 डिग्री मालूम हो गया है, तो 360 डिग्री में से 180 डिग्री घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, 180 डिग्री, यानी ये दोनों का कोण कितना होगा, 180 डिग्री होगा, ये दोनों कोण को जोड़ेंगे तो। तो अब हम निकाल सकते हैं, तो लिखेंगे अब चतुर्भुज चतुर्भुज पी सी क्यू बी, अब चतुर्भुज पी सी क्यू बी में, तो चतुर्भुज पी सी क्यू बी में कोण कोण बी पी सी प्लस कोण P C Q, P C Q plus कोण B Q C, B Q C plus कोण P B Q, P B Q, P B Q बराबर 360 डिग्री। तो चतुर्भुज पी सी क्यू बी में, तो हम जानते हैं कि चतुर्भुज का चारों कोणों का योग कितना होता है, 360 डिग्री। तो चतुर्भुज में चार कोण कौन कौन है, कोण पी बी सी, कोण बी पी सी, कोण पी सी क्यू, कोण बी क्यू सी और कोण पी बी क्यू। तो देखिए चतुर्भुज पी सी क्यू बी में, पी सी क्यू बी में चारों कोणों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 360 डिग्री। तो कोण बी पी सी, बी पी सी ये हो गया, इस कोण को कहेंगे, कोण पी सी क्यू ये हो गया, कोण बी क्यू सी ये कोण हो गया, और कोण पी बी क्यू ये जो कोण हो गया। तो ये चारों कोण को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 360 डिग्री। तो अब हम लिखेंगे अतः कोण बी पी सी प्लस कोण पी सी क्यू कितना है, तो देखिए कोण पी सी क्यू कितना लाए हैं, 90 डिग्री प्लस कोण B Q C, B Q C plus कोण पी बी क्यू कितना लाए हैं, 90 डिग्री लाए हैं, बराबर 360 डिग्री। तो कोण पी सी क्यू, देखिए कोण पी सी क्यू 90 डिग्री लाए हैं और कोण पी बी क्यू 90 डिग्री लाए हैं, तो कोण पी सी को जग पी सी क्यू के जगह पे 90 डिग्री लिख लेंगे, कोण पी बी क्यू के जगह पे 90 डिग्री लिख लेंगे।
अब हम इसको लिख लेंगे कोण बी पी सी प्लस कोण बी क्यू सी प्लस नब्बे नब्बे कितना होगा, 180 डिग्री बराबर 360 डिग्री, इस तरह लिख लेंगे। अब देखिए कोण बी पी सी प्लस कोण बी क्यू सी बराबर 360 डिग्री माइनस 180 डिग्री, एक सौ, एक सौ अस्सी डिग्री बराबर के बाएं तरफ प्लस में है तो इसको दाएं तरफ भेजेंगे तो माइनस में हो जाएगा। ठीक है, तो कोण बी पी सी और कोण बी क्यू सी को एक साथ जोड़ लिए हैं और 180 डिग्री को इधर कर दिए, तो लिखेंगे अतः कोण बी पी सी प्लस कोण बी क्यू सी बराबर 360 डिग्री में से 180 डिग्री घटा देंगे तो कितना आएगा, 180 डिग्री आ जाएगा। तो यही साबित करना था। देखिए कोण बी पी सी प्लस कोण बी क्यू सी बराबर 180 डिग्री साबित करना था, तो आ चुका है यहाँ पे। तो इस तरह इसको हल करेंगे।